So, Hi Guys, What's Up? और आज की वीडियो में मैं आपको कराने जा रहा हूं WinRar vs. 7-Zip आपने देखा ही होगा कि आपको अगर कोई भी फाईल एक्स्ट्राक करनी होती है या फिर उसकी MB कम करनी होती है तो आपको उस फाईल को चाहरा है तो उन सब काम के लिए कौन सा आप सबसे बेटर है, सबसे बेस्ट है तो मैं बस यही बताने जा रहा हूँ आज की वीडियो में आपको विंडर वर्सिस सेवन जिप तो मैं आज आता हूँ अब अपने एज के सर्फिस पे जहां पर मैं आपको लेकर चलूँगा और दिखाऊंगा और फिर उनका कंपेरिजन आपको करके दिखाऊंगा लेकिन अगर आप जाना चाहते हैं कि आपके अंदर दिमाग में कॉश्चिन चल जाए कि जल्दी से पता चल जाए कौन सा है तो वीडियो को स्किप मत करना पूरी देखे तब भी आपको बेटर चॉइस का अंडरस्टैंडेशन मिलेगा तो मैं आ जाता हूँ तो मैं आ गया हूँ और यहाँ पर आपको डालना पड़ता है विन्रेयर डाउनलोड तो जब आप यह डालते हैं विन्रेयर डाउनलोड तब आपको एक विन्रेयर की ऑफिशल साइड मिलेगी तो मैं आपको ले आता हूँ और साइड पे तो यह देख लीजे यह है यह विन्रेयर की साइड तो आपको ज़स्ट इसे खोलना है लेकिन आपको ध्यान दखना है कि इसके प्रिमेर के चक्कर में आप किसी गलत वेबसाइड पर ना जाये क्योंकि विंद्रेर नाम की फाइल को वाइरिस इसके फॉर्म में भी किया जाता है यहाँ पर डाउनलोड पर जाये और फिर यह खूलेगा फिर अपने Windows के साफ से यहाँ पर select कर लीजिए मैं English select करता हूं तो यहाँ पर होगा English So here it is और मैं यहाँ पर वर्जन कर लेता हूं और यही ठीक रहेगा प्लैट्फॉर्म आपका लीए आपको macOS पर चाहिए Linux पर चाहिए Android पर चाहिए तो उन सब का है और आज के अंदर आपको डालना है 32 या 64 बिट तो उसको जानने के लिए आपको अपने PC पे विंडो प्लस आर दबा कर MS Info 32 डालना है और यहाँ पे आपके पास एक काफी सारी informations आ जाएंगी कि आपके device क्या चला है यह system informations आ गई है जो दीरे दीरे लोड होंगी और यहाँ पे आपको मिल जाएगा और मुझे पाता है कि यह मेरा जो PC है वो 64 बिट का है तो यहाँ पे मैं सर्च कर देता हूं और यहाँ पे कुछ सर्च बच जाते हैं तो यहाँ पे आ गया English अब मैंने जैसी ही डाउनलोड पे क्लिक किया अब यहाँ यह आगया है और डाउनलोड विन्राइट पे क्लिक कर देना है अब वो आ जाएगा आपके पस नेचे एक सेट अप फाइल नहीं आए तो आप यहाँ क्लिक हेर को यूज कर सकते हैं मैं इसको स्पेशली एक लोकेशन पे सेफ करूंगा जो है मेरा फेवरेट मेरा डेस्ट जॉप और डेस्ट चॉप के अंदर मैं इसको डालूंगा विन्राइर चीक है तो मैं डाल मैं डाल देता इसे विन्राइर और यहां यह विन्राइर की फाइल डाउनलोड हो जाएगई साइड में आप यहाँ पर जाएगा और डाल दीजिये सेवनड जिप तो आपको यहां पर सेवनड ची की ऑफिशल साइट मिल जाएगी यहां पर जैसी यह आप प्लिक करेंगे तो यह सफिस सकते हैं आप इसका 19 वर्जिन डाउनलोड करें ठीक है और यहां पर बाकी सारे चीजों या फिर बाकी सारे के साफ से भी है यह विंडोज के लिए 64 साइज इतना टाइप एक सी फाइल होनी चाहिए तब ही वो आपके विंडोज में खुल पाएंगी मैं फिर से आता हूं यहां पर डॉंडोड करता हूं और यहां 7-zip नाम से की एक फाइल सेफ कर देता हूं तो यह दोनों आ गई है मेर टेस्टॉप तो मैं ले आता हूं आपको तो गाइस देख लिजे मैं आ गया हूं अपने प्रिये डेस्टॉप पर यह रही वो दोनों फाइल जिन से मैं इने डाउंडोड करूंगा तो मैं इस पे डबल क्लिक करता हूं और यह देख लिजे एक दो मिनिट के लिए आपको करना पड़ेगा और यह पॉमिशन मांगेगा यह पॉमिशन बहुत ही सिंपल होती है इसलिए आप इसको एगनोर मत करें इसको यह पे क्लिक कर दीजिए अब देखना यहां पे एक न्यू विंडो खुलेगी और इस विंडोस के अंदर से आप इसे डाउंडोड कर सकते हैं तो यह देख लीजिए आप इसे यह एंस्टॉल पे क्लिक कर दीजिए और जेस यह देख लीजिए कि आप कौन कौन जी फाइल कुछ उंजिप करना चाहते हैं ओके हमने और पे क्लिक कर दिया है हम आ गय है अपने इस पे और ड़न कर दिया है तो अब आ जाता हूँ 7-zip के ऊपर 7-zip नाम की फाइल इसे हम खोलेंगे ये भी कुछ permissions मांगेगा इसको आपको उससे पहले ये एक फाइल खोल देगा विकाज अब ये विंडर हमारा सेव हो चुका है तो अब मैं कहा रहा था 7-zip की फाइल को खोलने के लिए तो ये मैंने उसे खोल दिया है तो ये एक सेकेंड लोड लेगा और ये फिर से अगेन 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 दिस पॉप अप और ये पॉप अप क्या है ये तो आपको इसको येस करना पड़ेगा और अब मानेंगे निए इसकी इंस्ट्रॉलिशन सो कोईक होती है मैं इसे ओलेडी एक दो बार डाउनलोड कर चुका हूँ इसलिए इसने कुछ एग्रिमेंट्स को अभी नहीं करवाया है बनाए उन्हें भी एग्री करवाता है तो अब मैं आ गया हूँ और अब यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास दोनों एप्स डाउनलोड हो गये है अब मैं आपको एक बहतरीन ट्रिक बताता हूँ हाउ टू देट मेरे यह दोनों प्रोग्डाइम्स डाउनलोड हो गये है तो उसके लिए आपको एक डेस्टॉप पर जस्ट न्यू फोल्डर बनाईए यहाँ पर आपने बनाया और यहाँ पर आपको दिखेंगे कुछ दो आप्शन जब आप करेंगे इस पर राइट क्लिक यह आ गए है हमारे विन रायर का कमाल और यह आगए है सेवन जिप और यह सी आर्जी उसका कमाल तो आप आप इसको क्या कर सकते हैं कंपरेश तू न्यू फोल्डर जब चाहिए यह सेवन जप चाहिए यह फिर इसको आप देख लिए मैं इसे कंपरेस करता हूं इस बिन राय से तो यह प्रेस होने में ले जाएगा कम से कंप से कम थोड़ी तर देखते हैं किती देर लगती है इने कर ले में हृम यह को रहा है हो रहा है बस यह स्टार्ट होने कि देधी होती है याप देख सकते कर्सल लोडिं लोडिंग हो रहा है तो मैंने उसे कैंसल कर दिया है कोई नहीं मैं आपको फिर से कर के दिखा देता हूं आपको इन तीनों Linus यहां पर आप एक नई फाइल बन जाएगी चेक है और फिर सेम थिंग इनके साथ करिये राइट क्लिक और सेवन जिप के अंबर हम करके देखते हैं यहां पर आप इसको दिखेंगे एड़ तो यह मैंने कर दिया है इसे कम प्रेस और यह देख लिजिए कि क्विकली यह सेवन जिप ने किया तो आइवड प्रेफर यू तो चूज सेवन जिप और अब इन दोनों फाइल्स को उन दोनों एप से करते हैं और देखते हैं हमें लगी किती है अभी मैं इन तिनों फाइल्स को डिलीट कर देता हूं आ पने और यहां पे इन दोन को लिएता हूंँ 앞으로 में अब इसको करता हूं मैं का ब्राइक।' गलेक एकस्ट्रैट्थाफ टूट्या थी क्यूठ तो यह मैंने किया एकस्ट extract करके दिखाता हूँ किस से 7-zip से extract to desktop और यहाँ पर yes to all कर दीजिए क्योंकि duplicate files मनेंगी एक बार इस file को delete करके आपको करके दिखाता हूँ 7-zip से और मेरा मानना जो है 7-zip is always better इसकी installation इसके अंदर आपको एकदम absolute free होता है कोई membership कुछ नहीं चाहिए, just second, one second में download हो जाएगा, हर एक चीज आपको इसमें provided है, जो आपको चाहिए, आप यह तक कि आप अपने normal folders को भी extract कर सकते हैं, उनकी files को extract कर सकते हैं, और ये देख लीजिए, so, मेरे ख्याल से, अगर आप जाए, तो 7-zip की तरफ से, because WinRare इतना नहीं है, बाकी WinZip की भी लोग बात करते हैं, लेकिन I would prefer you to choose 7-zip, और अब मैं आपको मिलूँगा अपनी next वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned and blessed. झाक कर दोन वीजियों है, भाकी है, width?